नमस्कार, मैं हूँ आपकी गार्डनर दोस्त Snehlata. Gardening with art channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं बात करने वाली हूँ स्नेक प्लांट पे या सेंसिवेरिया भी इसको कहते हैं। इसको मदर्स लॉर्ड्स टंग भी कहते हैं। तो फ्रेंड्स, कई फ्रेंड्स के मैसेज आ रहे थे, कमेंट आ रहे थे कि हमारा जो है स्नेक प्लांट ग्रोथ नहीं कर रहा। तो इसी विषय पे हम बात करेंगे, हम ऐसा क्या करें कि इसकी ग्रोथ तेज़ हो जाए। और अब बारिशों का सीज़न है, हमारे यहाँ पर तो बारिश शुरू हो गई है, तो बारिशों में फ्रेंड्स ये अपने बेबी प्लांट प्रोड्यूस करता है। तो हम ऐसी क्या इसको फीड दें, क्या इसमें हम काम करें कि ये हमारा पौधा घना हो जाए, इस ये और भी ज़्यादा बेबी प्लांट प्रोड्यूस करे। और इसकी पत्तियों में जो वेरीगेशन है, बहुत से कमेंट आ रहे हैं, जो येलो कलर का वेरीगेशन है ये कई पौधों में नहीं होता, जो बेबी प्लांट नए निकलते हैं उनमें नहीं होता। क्या कारण है उनमें ये वेरीगेशन ना होने का और ये वेरीगेशन किस तरह से आएगा? ये फ्रेंड्स मेरे दोनों बेबी प्लांट हैं जो बड़े-बड़े हो गए हैं और वेरीगेशन आप देख रहे हो कितना अच्छा इसमें निकल के आया है। तो आपने क्या करना है, इनको वेरीगेशन के लिए धूप में रखना है। सुबह की दो घंटे की इसको धूप मिले या इसमें मिले सेमी शेड में आपने रख देना है। तो फ्रेंड्स देखिए, मैं इसको खाना पानी देने वाली हूँ। तो मैंने दो चम्मच के करीब ले ली है नीम की खली और ये मैं दो मुट्ठी ले रही हूँ वर्मी कंपोस्ट, क्योंकि मेरे तीन पोट हैं इसके स्नेक प्लांट के। तो फ्रेंड्स, आपके पौधे में अगर किसी भी तरह की फंगस होगी या जड़ों में कीड़ा लगा होगा तो ये नीम की खली जो है बरसात के सीज़न में आपके पौधे की रक्षा करेगी। और जो ये वर्मी कंपोस्ट मैं डाल रही हूँ, इससे आपके पौधे की तेज़ ग्रोथ हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, आपने क्या करना है, पौधे की मिट्टी में गुड़ाई कर लेनी है एक इंच तक। एक इंच तक गुड़ाई करके तो साइडों साइडों में हम इसको डालेंगे। आप याद रखें, जब भी इस कंपोस्ट को डालें तो आपने मिट्टी बिल्कुल सूखी हो, ऐसे सोगी मिट्टी में नहीं डालना है जहाँ हल्का मॉइस्चर हो, ताकि हम खाद डालने के बाद इसमें पानी डाल सकें, क्योंकि इस पौधे को पानी ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं होती है पानी की। तो अगर हम खाद दे के सोगी मिट्टी में खाद डाल के पानी डालेंगे तो इसकी जो रूट्स हैं वो गल जाएंगी। इसलिए इस बात का आपने ख़ास ध्यान रखना है। देखिए, आपने इस तरह से डाल देनी है कंपोस्ट और ऊपर से मैं डालूंगी इसमें पानी। तो मैं तीनों गमलों में डाल देती हूँ कंपोस्ट।
देखिए मैंने पानी भी डाल दिया है। और फ्रेंड्स, इस पे अगर आपके पौधे पे वेरिगेशन नहीं है तो आपने इसमें इसको फुल सनलाइट में नहीं रखना है। ये सुबह की दो घंटे की धूप हो या शाम की दो घंटे की धूप इसको मिले तो इसके पौधे पे अपने आप वेरिगेशन आ जाता है। या आप सेमी शेड में इसको रख सकते हैं, ग्रीन नेट या कहीं शीट वाली छत के नीचे। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसको स्टेयर्स में इसलिए रखा है क्योंकि हमारे स्टेयर्स में फाइबर की छत है, तो उसके में से इसको धूप छन के आती है, जिससे इनका वेरिगेशन भी आता है, अच्छा है। जो इसमें कड़कपन है पत्तियों में वो भी बहुत अच्छा रहता है। जो भी मैं पानी डालती हूँ रोज़ के रोज़ ही मिट्टी में सूख जाता है और रोज़ ही मैं पानी इसको देती हूँ। अगर हम इसको लो लाइट में अंदर घर के इंडोर रख लेते हैं, फिर इसमें ना तो वेरिगेशन आता है, ना ही इसका पानी सूखता है फ्रेंड्स, ना ही इसमें ग्रोथ होती है। यही कारण है कि आपके पौधे की ग्रोथ रुक जाती है। इंडोर हम रख तो लेते हैं सजावट के लिए, बट इसकी ग्रोथ जो है वो सेमी शेड में ही होती है अच्छे से, और इसका वेरिगेशन भी धूप के कारण ही आता है। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और कमेंट कमेंट करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।
कमेंट करें, मिलते हैं किसी नेक्स्ट।
Bye bye.